Adani Total Gas के अंदर आज हमको सात परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली, तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए? किस लेवल के आसपास आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हो as a swing trader, as a intraday trader, या फिर थोड़ा सा लॉन्ग टर्म में देखना चाहते हो तो कहाँ तक इसमें टारगेट लेवल हो सकते हैं, सारी चीज़ें हम डिटेल में बात करेंगे। इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी सोल्व होने वाली, ठीक है। लास्ट टाइम जब मैंने इस स्टॉक पर वीडियो बनाया था, डिटेल वीडियो जब बनाया था, तब मैंने आपको बताया था, कुछ टाइम ही पहले मैंने बताया था, जब मैंने यहाँ पर वीडियो बनाकर अपलोड किया था तब मैंने आपको बताया था कि इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो दो हज़ार से लगाकर उन्नीस सौ अस्सी का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, ठीक है। एग्जैक्टली लेवल ये मैं पहले आपको दे चुका था एंड एग्जैक्टली प्राइस ने इसी पर सपोर्ट लिया एंड यहीं से एक शानदार सपोर्ट लेने के बाद एक शानदार तेजी अभी रिसेंटली हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। दो हज़ार से हम बात करें तो अभी तक सत्ताईस सौ सात सौ से ज़्यादा की, सात सौ सात सौ पॉइंट से भी ज़्यादा की तेज़ी इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुकी है हमको, काफ़ी अच्छी तेज़ी इसमें ऑलरेडी हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, इसके अलावा ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है स्टॉक, 52 वीक हाई पर चल रहा है, तो काफ़ी अच्छा स्टॉक है and stock strong fundamental stock है, लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा स्टॉक है। लेकिन अब हम इसको किस तरीके से प्लान कर सकते हैं वो सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। एक तो ये स्टॉक देखते देखेंगे हम तो काफ़ी ज़्यादा हाई वॉलेटाइल स्टॉक रहता है, यानी कि वॉलेटिलिटी दिन में ऊपर नीचे काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है स्टॉक। तो इसको दिन में जो आपको डेफिनेटली किसी भी दिन आप जो स्विंग ट्रेडर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको जो है स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। लेकिन अब हम प्लान किस तरीके से करेंगे वो सारी चीज़ें हम डिटेल में देख लेते हैं। इससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने एक फ्री टेलीग्राम चैनल बना रखा है जहां पर निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स, इसके अलावा कोई भी स्टॉक होता है जो कि इंट्राडे के अंदर काफ़ी अच्छा पैसा बनाकर दे सकता है तो उस वो स्टॉक के चार्ट में आप लोगों के साथ शेयर कर सकता हूं। जैसे कि आज मैंने जो एक अपडेट किया था आप लोगों के साथ, Adani Total Gas का भी चार्ट मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, जहाँ पर मैंने बताया था कि सत्ताईस सौ बीस के ऊपर आप इसको बाय कर सकते हैं। एग्जैक्टली वहां पर हमारा एंट्री पॉइंट एक्टिवेट हुआ और कुछ ही टाइम में हमारा जो यहाँ पर टारगेट हिट हो गया सत्ताईस सौ साठ सत्तर का इसने हाई लगाया था, ठीक है। तो ये वाला स्टॉक भी मैंने आप लोगों के साथ आज चार्ट के साथ यहाँ पर शेयर किया था। तो आप अगर टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में फ्री में जाके इसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट डे अब हम इस किस तरीके से स्टॉक को प्लान कर सकते हैं और स्विंग ट्रेडर के हिसाब से आप देख रहे हो तो कहाँ तक आपके टारगेट लेवल यहाँ से हो सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अभी रिसेंटली आज हमको काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट इस स्टॉक के अंदर देखने को मिला है, जहां पर प्रीवियसली पिछले दो से तीन स्विंग को इसने काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस फेस कर रही थी प्राइस। इस लेवल के आसपास देखोगे तो दो से तीन बार इस लेवल को हिट किया था, यानी कि वो जो लेवल वो बात करूँ अगर मैं तो छब्बीस सौ का यहाँ पर एक राउंड लेवल नंबर, ठीक है। यहाँ पर अगर राउंड लेवल नंबर की बात करूँ तो छब्बीस सौ का राउंड लेवल नंबर था, जिसके ऊपर काफ़ी बार प्राइस रेजिस्टेंस फेस कर रही थी और फाइनली आज हमको एक बड़ी ग्रीन कैंडल के साथ ब्रेकआउट देखने को मिला। नीचे में वॉल्यूम देखोगे तो हैवी वॉल्यूम भी देखने को मिला है। एंड इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर चौदह तारीख को इसका जो है डिविडेंड अनाउंस होने वाला है, ठीक है। तो उससे पहले हमको काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है और डिविडेंड के बाद हो सकता है हमको गिरावट देखने को मिले, ठीक है। तो एक दो दिन में, एक दो दिन बाद चौदह तारीख के बाद गिरावट इसमें हो सकता है देखने को मिले, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है तो डेफिनेटली थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हो सकता है, ठीक है। अभी नेक्स्ट लेवल की अगर मैं बात करूँ तो नेक्स्ट लेवल जो ऑल टाइम हाई है इसका वो है यहाँ पर एक सत्ताईस का, ठीक है, सत्ताईस सौ सोलह का लेवल जो कि प्राइस ऑलरेडी आज इसको क्रॉस कर चुकी है, ठीक है, इस लेवल को ऑलरेडी क्रॉस कर चुकी है एंड उसके ऊपर क्लोजिंग क्लोजिंग नहीं दिया है, डेफिनेटली क्रॉस एक बार टच करके ऊपर से नीचे की तरफ आई है, ठीक है। लेकिन अब हम बात करेंगे, देखो एक चीज़ आपको समझना है कि स्विंग ट्रेडर के हिसाब से थोड़ा सा अगर आप इसको लॉन्ग टर्म में देखते हो स्टॉक को तो आपके लिए बेस्ट प्राइस क्या होगी खरीदने की, वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। प्राइस देख सकते हो, प्राइस इस ट्रेंड लाइन के ऊपर काफ़ी अच्छा सपोर्ट ले रही है। फिलहाल मैं इसको बीच वाली ट्रेंड लाइन को हटा देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। ओके सो यहाँ पर अगर देखोगे जब भी प्राइस इस नीचे वाली ट्रेन ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन के पास में आती है तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेने के बाद एक शानदार बुलिश मोमेंटम हर बार देती है, ठीक है। अभी रिसेंटली देखोगे प्राइस इसी लेवल के आसपास आई थी, यहीं पर सपोर्ट लेने के बाद एक शानदार बुलिश मोमेंटम दिया, काफ़ी अच्छी तेजी हुई, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी आपको पहले भी वीडियो बनाकर बताया था, जिन लोगों ने इस लेवल के आसपास बाय किया होगा डेफिनेटली काफ़ी अच्छा पैसा बना होगा। यहाँ से देख सकते हो ऑलमोस्ट चालीस परसेंट की तेजी ऑलरेडी यहाँ पर हो चुकी है, ठीक है। चालीस परसेंट की तेजी ऑलरेडी यहाँ पर हो चुकी है। जिन लोगों ने इस लेवल के आसपास बाय किया डेफिनेटली उनको काफ़ी अच्छा पैसा बन रहा होगा, ठीक है। अभी हम बात करें तो फिलहाल प्राइस अपने ऑल टाइम हाई के पास में आ चुकी है, तो यहाँ से अगर ब्रेकआउट लेती तो हमारा हमको काफ़ी अच्छी तेजी इसमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ से एक मेजर रजिस्टेंस हमको देखने को मिलेगा। अब नेक्स्ट जो मेजर रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा वो है तीन हज़ार का एक राउंड लेवल नंबर है। तो यहाँ से अगर प्राइस ऊपर की तरफ निकलती है तो तीन हज़ार तक का आपका टारगेट यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। अगर आप एज ए स्विंग ट्रेडर इसको देख रहे हो तो नेक्स्ट टारगेट आपका तीन हज़ार के आसपास हो सकता है। अब मैं छोटे टाइम फ्रेम का चार्ट लगा देता हूँ अवरली टाइम फ्रेम के हिसाब से, ठीक है। अगर यहाँ से प्राइस ब्रेकआउट लेगी तो डेफिनेटली आपको जो है स्टॉप लॉस ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। फिलहाल के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो अवरली टाइम फ्रेम के अगर स्विंग स्विंग लो के हिसाब से देखें तो मेजर स्विंग लो अभी यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से दस परसेंट का आपका स्टॉप लॉस हो सकता है, लेकिन टारगेट हम देखें तो ऑलमोस्ट तीन हज़ार का, तो यहाँ पर रिस्क टू रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा नहीं बैठ रहा है, तो आपको स्टॉप लॉस इतना बड़ा नहीं रखना है। अगर यहाँ पर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो रिसेंट का जो लो दिख रहा है यहाँ पर, यानी कि छब्बीस सौ छब्बीस सौ हो या तो छब्बीस सौ के नीचे आप अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हो, आज की जो कैंडल है उसके नीचे स्टॉप लॉस लगा सकते हो, या फिर आप रख सकते हो छब्बीस सौ पचास हो गया, छब्बीस सौ पचास के नीचे आप अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो। अगर कल यहाँ पर इसका डे हाई क्रॉस करने के बाद अगर आप एंट्री लेते हो तब तब के लिए बात कर रहा हूँ, ठीक है। टारगेट तीन हज़ार के आसपास हो सकता है यहाँ पर, क्योंकि मेजर रेजिस्टेंस तीन हज़ार है, तो उसके बाद अगर ऊपर की तरफ प्राइस निकलेगी तो आप और भी इसमें टारगेट ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ उसको जो होल्ड कर सकते हो। काफ़ी अच्छा स्टॉक है, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल है। लॉन्ग टर्म में अगर स्टॉक को अगर बाय करना चाहते हो तो फिर से आपको वेट करना होगा, काफ़ी अच्छी कुछ महीनों के लिए वेट करना होगा, फिर से गिरावट होगी, जब प्राइस अगेन इस ट्रेंड लाइन के पास में आएगी तब आप इसमें एज ए लॉन्ग टर्म आप इसको ले सकते हो, लेकिन फिलहाल एज ए स्विंग ट्रेडर आप इसको ले सकते हो। टारगेट तीन हज़ार का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, तो फर्स्ट टारगेट हमारा तीन हज़ार का लेवल होगा। अगर तीन हज़ार का लेवल क्रॉस होगा तो फिर और भी वीडियो बनाकर मैं अपडेट कर दूंगा कि नेक्स्ट टारगेट हम इसमें कहाँ तक रख सकते हैं, वो सारी चीज़ें और भी लाइव मार्केट के थ्रू अपडेट करता रहूँगा। इसके अलावा टेलीग्राम के चैनल के अंदर मैं आपको अपडेट करके बता दूंगा, ठीक है। तो आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको ज्वाइन करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंट्स में जरूर बताना।